Hello everyone, our today's topic is flower. Water color flowers, 2 flowers हम लुग ढोख करेंगे, 1 rose flower and 1 sunflower. Rose flower एक साइड हम ढोख कर देते हैं. Rose flower बहुत ही एजी है ढोख करने के लिए। उसमें आपने सिफ petals आगे ढोख इस तरीके से ढोख करनी है। लीव ड्रॉ करेंगे नॉर्मल लीव जैसे हम लोग ड्रॉ करते हैं संप्ला ड्रॉ करने के लिए हम एक सर्कल शेप की जरुरत पड़ेगी आपको बाउल भी ले सकते हो मैंने टेप यूज किया है और अपने बिग सर्कल के सेंटर में एक स्मॉल सर्कल और ड्रॉ करेंगे और फिर हम उसके पैटल्स ड्रॉ करेंगे यह जो पैटल्स हैं सिर्फ और सिर्फ बिग सर्कल तक जानी चाहिए उससे बाहर नहीं तो हम अपनी सारी पैटल्स इसी तरीके से ट्रॉ कर लेंगे और बैक साइट में हाफ पैटल्स ड्रॉ करेंगे ड्रॉइंग हमारी कंप्लीट है और हम अपनी रोस फ्लार की लीव्स में कट्स देंगे इस तरीके से कलर लेंगे सबसे पहले हमने लाइट पिंक कलर लिया है और बहुती कम कलर लिया है इस कलर को हम पूरा रोस फ्लार में स्प्रेड करेंगे पाणि के साथ और यह जो color है बहुत ही transparent होना चाहिए sun flower में भी हम अपना base color बिलकुल light yellow color transparent पूरे flower में कर देंगे और center part में हमने orange color फिल किया है अभी leaves में light green यह हमारे base color ready है अभी आप इसको dry होने का wait करेंगे उसके बाद हमने red color लिया है और red color हम क्या कर रहे हैं अपनी drawing के आज पास apply कर रहे हैं और उसको water से spread करेंगे पूरी drawing पे ऐसे ही करेंगे डाक कलर लेके outline और water से उसको spread करेंगे पूरा फिल नहीं करेंगे हमारा color transparent भी नज़र आना चाहिए कहीं से red और कहीं से pink color नज़र आएगा अभी dark color ले लेंगे और सारे corners को dark करेंगे sunflower में हमने dark yellow pale color लिया है और उससे हम हर एक petal में नीचे से उपर की और इस तरीके से हैचिंग करेंगे आप orange color भी ले सकते हैं अगर आपके पाद dark yellow color नहीं है और सारे colors हम इस तरीके से करके सभी petals में water से उपर की और इसको spread करेंगे सभी petals में और यह जो बैक साइट से हमें petal नजर आ रही है वह सभी डाक कलर की होंगी तो हम उसमें डारेक्ट ओरेंज कलर थोड़ा थोड़ा ओरेंज कलर सेंटर में लगा रहे हैं और इसको भी हम water से स्प्रेड करेंगे थोड़ा थोड़ा डाक कर देंगे अभी सेंटर में हमने डाक प्राउन कलर लिया है और इसको हमने सेंटर वाले सरकल के आउटर आउटर पर एपलाई किया और बीच में water सिसको spread कर दिया पर सेंटर में एक स्मॉल सरकल बनाया ब्राउन कलर से और उसको भी हमने spread कर दिया डाक ब्रीन कलर लेके हम अपनी leaves में जगा जगा उसको एपलाई करेंगे और पूरे leaves हम फिल नहीं करेंगे कलर हमारा transparent नजर आना चाहिए और light green और dark green दोनों कलर हमारे नजर आने चाहिए इस तरीके से हम apply करेंगे कलर और जो हमने circle ड्रॉ किया था उसको अब हम erase कर देंगे ब्लैक कलर ले रहे हैं black sketch pen और इससे हम इसको outline करेंगे बहुत ज़्यादा डाक आउट्लाइन नहीं करेंगे प्रेक लाइन से outline करेंगे हम सभी petals में हम arc जैसा draw कर रहे हैं और हमने यह पूरा flower outline कर दिया अभी ऐसे ही rose flower को outline करेंगे हमारे flowers ready हैं